पाकिस्तान का डिफेंस मिनिस्टर पाकिस्तान का सबसे बेरोजगार आदमी, क्योंकि पाकिस्तान में चलती तो फौज की है, डिफेंस मिनिस्टर क्यों चाहिए? ठीक है, कुर्सी खाली है, बैठा दो किसी को। बिल्कुल शर्म बेच खाई यार। फिर तुम कहते हो major gaurav arya ट्रोल करता है। मैं ट्रोल नहीं कर रहा हूं, मैं आपको आईना दिखा रहा हूं आईपीएल को, because IPL is the world's biggest cricket league. IPL से बड़ा कुछ नहीं है।
हाँ,
वो बगल वाले जो हैं वो दो घर छोड़ के वो रोजा रख लें। हेलो हेलो साहब,
स्वागत है आप सभी का Latest Reaction Mix के एक और नए वीडियो में। तो दोस्तों आज हम Major साहब का वीडियो देखने जा रहे हैं और जो सऊदी अरब है जो आईपीएल वहाँ पे स्टार्ट करने की बात कर रहा है, तो उसी पर आज Major साहब बात करने वाले हैं। तो शुरू करते हैं आज का Mix Reaction.
जय हिंद दोस्तों, मैं हूं major gaurav arya और आप देख रहे हैं चाणक्य डायलॉग्स।
जय हिंद।
इस वीडियो को लाइक करिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा।
बेल आइकन दबाना बिल्कुल।
अच्छा दोस्तों, पाकिस्तान रोज जलील होता है, ये बात तो सच है, आपको भी पता है। कोई ना कोई आके एक आध चांटा वांटा मार के एक आध थप्पड़ वप्पड़ टीप लगा के पाकिस्तान के निकल लेता है।
हाँ,
लेकिन अब पाकिस्तान को जलील करा है अफगान जर्नलिस्ट बिलाल सरवरी ने। बिलाल सरवरी क्या कहते हैं आपको पता होगा। ख्वाजा आसिफ पाकिस्तान का डिफेंस मिनिस्टर, पाकिस्तान का सबसे बेरोजगार आदमी, क्योंकि पाकिस्तान में चलती तो फौज की है, डिफेंस मिनिस्टर क्यों चाहिए? ठीक है, कुर्सी खाली है, बैठा दो किसी को। इससे ज्यादा डिफेंस मिनिस्टर की औकात नहीं है पाकिस्तान में। फीते वीते काट दिए, शोरूम इनॉग्रेट कर दिया, मोबाइल फोन का शोरूम, मोबाइल तो बिकता ही नहीं पाकिस्तान में आजकल, मोबाइल की भी उनकी जो असेंबली प्लांट था वो भी बंद हो गया। चलो, मतलब कुछ कुछ दुकानें ब्रेड ब्रेड की फीता वीता काटना है, इससे ज़्यादा औकात नहीं है ख्वाजा आसिफ की या जो भी डिफेंस मिनिस्टर पाकिस्तान का बनता है।
कुछ भी नहीं है, ब्रेड भी है।
The most useless position in Pakistan. Anyway, तो ख्वाजा आसिफ ने धमकी दे दी अफगानिस्तान को, बम डाल देंगे तुम्हारे ऊपर, ये कर देंगे वो कर देंगे, जब मन चाहे तहरीक तालिबान पाकिस्तान अफगानिस्तान से आता है, हमें चार चांटे मार के चला जाता है, वी आर वेरी अनहैप्पी, अब हम ठोक के मानेंगे अफगानिस्तान को।
Pakistan. ओह
तो गरिया दिए ये फलाना ढिमका, तुम ऐसे तुम वैसे।
क्या बात है,
अच्छा, बिलाल सरवरी जो कि एक अफगान जर्नलिस्ट है, उनका ट्वीट बड़ा वायरल हो रहा है और ये उनका ट्वीट देखिए। Pakistan's defense minister Khawaja Asif has threatened to attack Afghanistan, but perhaps he forgot his statement that a power like the United States failed before the god of the Taliban. So what can be compared to the Pakistan army, which is already the cause of severe economic crisis, worried about food and petrol. अच्छा, ये कह रहा है कि गॉड ऑफ द तालिबान, यानी कि मुझे ऐसा लगता है कि अल्लाह के लिए इशारा है कि भाई ये जो तालिबान हैं ये अल्लाह के बंदे हैं, इनके सामने यूनाइटेड स्टेट्स फेल हो गया, इनके सामने रशिया फेल हो गया, इनके सामने सब हो गए फेल। अब तुम जो है पाकिस्तानियों, तुम किस चीज की गीदड़ भपकी दे रहे हो यार? तुम किस चीज का थ्रेटन कर रहे हो?
ये क्या उखाड़
तुम किस चीज की धमकी दे रहे हो? खाने को है नहीं तुम्हारे पास, राइट?
हम्म
अच्छा, मुझे ऐसा लगता है कि जो एक बुरी नजर से, जो बुरी भी क्या बोलूं मैं उसको, जैसे कि बड़ा हल्का किसी को समझना, बड़ा घटिया समझना, इस नजर से अफगान पाकिस्तान को पता है क्यों देखते हैं। अफगानिस्तान में भी बहुत गरीबी है, अफगानिस्तान में भी बहुत मारामारी है, बहुत प्रॉब्लम्स हैं, लेकिन मुझे लगता है कि अफगान इसलिए सुपीरियर हैं क्योंकि अफगान भीख नहीं मांगते, राइट।
हाँ वो बात है।
कितनी भी प्रॉब्लम हो, कितनी भी परेशानी हो, अफगान तीन दिन तक खाना ना खाए वो भीख नहीं मांगे।
हम्म।
पाकिस्तानी जो है ठूस ठूस के दिन में तीन बार खाए, लेकिन परसों का खाना भी मुझे ठीक से मिल जाए इसलिए आज भीख मांग लेगा, ये फर्क है।
रोज करता है।
और मुझे लगता है this is why the Afghans look down upon the Pakistanis, right.
मेहनत नहीं करते ना पाकिस्तान।
After all Pakistan is a self admitted nuclear weapon state, बम है इनके पास भाई, पाव पाव किलो के, फिर कोई हल्की बात है। चाहे तालिबान का हो, चाहे नॉर्मल कोई अफगान बंदा हो जो नॉन तालिबानी हो, पाकिस्तान को सबके सब जलील करते हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं यह बात नहीं कि पाकिस्तान में भुखमरी है, भुखमरी अफगानिस्तान में भी है, लेकिन अफगान गैरतमंद लोग हैं, अफगान भीख नहीं मांगते।
ठीक नहीं
पाकिस्तानी सारे के सारे मिलकर भीख मांग रहे हैं, पूरी कौम मिलकर भीख मांग रही है। तो मुझे लगता है यह फर्क है अफगानिस्तान और पाकिस्तान में।
काम ही है।
एक जगह गैरत है, एक जगह इज्जत है, दूसरी जगह पाकिस्तान में ना गैरत है ना इज्जत है, बस भीख ही भीख है। इसीलिए ये बिलाल सरवरी ने पाकिस्तान को जलील कर दिया है। काफी कोट हो रहा है मीडिया में, तो मैंने सोचा आपके साथ भी डिस्कस कर लूं। अच्छा, पाकिस्तान के भीख मांगने से मुझे याद आया कि UAE confirms to IMF support of one billion for Pakistan. ठीक है, ये दो दिन पहले हो गया था, लेकिन डर का स्टेटमेंट कल आया। इशाक डर है ना जो उनका फाइनेंस मिनिस्टर, उसका स्टेटमेंट कल आया। Finance Minister Ishaq Dar said on Friday that the United Arab Emirates has confirmed its commitment. अच्छा, बेसिकली यूएई ने आईएमएफ को बोल दिया है कि हम इनको एक अरब डॉलर दे देंगे। ठीक है, ये भी लोन है बाय द वे।
ओ क्या बात
अच्छा, आप जरा भाई का स्टेटमेंट सुनिए, मैं चाहता हूं आप स्टेटमेंट सुनिए और आगे खबर सुनिए, तब आपको पता लगेगा। आप भी थोड़ा इसमें दोस्तों मजे लीजिएगा, तब आपको पता लगेगा पाकिस्तान में हो क्या रहा है। IMF programme ninth review update, ये इशाक डर का स्टेटमेंट है, ये देखिए ऊपर ट्वीट है इसका, स्क्रीन पे दिखाइए एडिटर साहब जरा। UAE authorities have confirmed to IMF for the bilateral support of US 1 billion dollars to Pakistan. ठीक है, यूएई ने बोल दिया है आईएमएफ को कि हम पाकिस्तान को एक अरब डॉलर देंगे।
हम्म।
स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने अब कागजी कार्रवाई शुरू कर दी है कि यूएई से हम वो पैसा ले लें। एंड में लिखता है अल्हम्दुलिल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह का मतलब है अल्लाह बी प्रेज्ड, यानी कि सारी जो तारीफें हैं जो भी है वो अल्लाह की हैं, अल्हम्दुलिल्लाह।
अल्लाह।
Chinese bank to give 300 million to Pakistan today. Chinese bank एक है, वो भी अच्छा बैंक जो है, इस बैंक का नाम है the Industrial and Commercial Bank of China, ICBC.
Industrial and Commercial Bank of China जो है ये तो बैंक है, ये फिर खैरात तो देता नहीं है, ये तो लोन देता है।
हम्म, इंटरेस्ट लेगा।
अच्छा जी, बहुत ही बढ़िया। ये देखिए, ये भाई का दूसरा ट्वीट है। Out of the Chinese bank ICBP, uh, ICBC's approved facility of 1.3 billion, which was earlier repaid by Pakistan, ठीक है, State Bank of Pakistan would receive back third and last disbursement today in account amounting to 300 million. It will shore up forex reserve for Pakistan. अल्हम्दुलिल्लाह। यार एक बात बताओ, तुम कोई अच्छा काम करो यार पाकिस्तानियों और तुम बोलो अल्हम्दुलिल्लाह तो मुझे समझ में आता है,
हम्म, भीख मांग के क्या बोल
ठीक है, पाकिस्तान अपने पैरों पे खड़ा हो गया अल्हम्दुलिल्लाह, ठीक है, पाकिस्तान एक असल में एक खुद मुख्तार मुल्क बन गया अल्हम्दुलिल्लाह,
नहीं होगा,
पाकिस्तान दुनिया में ये कंट्रीब्यूशन कर रहा है अल्हम्दुलिल्लाह,
कुछ भी नहीं।
पाकिस्तान ने दुनिया के चार और मुल्कों की इस मामले में मदद करी अल्हम्दुलिल्लाह। यार तुम्हें भीख मिलती है, तुम्हें लोन, उसमें तुम अल्लाह का नाम, मतलब तुम्हें बिल्कुल शर्म बेच खाई यार। फिर तुम कहते हो major gaurav arya ट्रोल करता है। मैं ट्रोल नहीं कर रहा हूं, मैं आपको आईना दिखा रहा हूं और मैं रोज यहां पे बैठ के आपको आईना दिखाने की कोशिश करता हूं कि यार किस रास्ते में जा रहे हो, ये भीख मिल रही है अल्हम्दुलिल्लाह, वो लोन मिल रहा है अल्हम्दुलिल्लाह, अरे क्यों ऐसा काम करते हो यार?
हम्म,
शर्म लिहाज सब बेच खाया, बेच खाया बिल्कुल। और कोई पाकिस्तानी से ये पूछ दे कि जो अरबों डॉलर पहले लोन मिला था उस पैसे की जरा बेटा अकाउंटिंग देना, तो इनका गला सूख जाएगा। इनको ये नहीं पता होगा कि वो पैसा गया कहां, ये सब खा गए। ये सब पैसा आता है अल्हम्दुलिल्लाह फट से दुबई, पैसा आया अल्हम्दुलिल्लाह फट से लंदन, यही इनका काम है।
हम्म,
और आगे भी यही करेंगे ये लोग, आगे भी इन्होंने यही काम करने हैं। Very shameful. मैं इशाक डार आपके तो मैं हर ट्वीट देखता हूं और आप ऐसे कौम को अपने मुबारकबाद देते हो यार जैसे आपने बहुत बड़ा कोई मार्का मार दिया होगा यार, बहुत बड़ी आपने कोई मतलब कोई इंजीनियरिंग की डिवाइस कोई बना दी होगी, या जैसे पानी को कोई पेट्रोल कन्वर्ट करने की कोई चीज़ आपने बना दी होगी यार कि पानी नल से निकलेगा, गाड़ी में डालो तो पेट्रोल बन के जाएगा गाड़ी के अंदर, ऐसी कोई आपने मशीन बना दी होगी।
अचीवमेंट कर लिया।
इतनी खुशी से आप पूरी कौम को मुबारकबाद देते हैं अल्लाह का नाम लेके यार अल्हम्दुलिल्लाह लोन मिल गया अल्हम्दुलिल्लाह फलाना। ये you have absolutely no shame. Afghan ठीक कहते हैं, बेगैरत लोग हो यार, बिल्कुल बेगैरत लोग हो।
हाँ।
अच्छा जी, सऊदी अरेबिया से खबर है कि Saudi Arabia approaches IPL owners with plans to set up world's richest league in the Gulf. Saudi, देखिए बात यह है कि मैं आपको बताता हूं कि ये बंदा जो है ना मोहम्मद बिन सलमान, he is the prime minister of Saudi Arabia और क्राउन प्रिंस भी है। मतलब इस राजा के बाद ये दूसरा जो इसके बाद जो बनेगा ना बादशाह या राजा जो भी है वहां का यही बनेगा, ठीक है। This man is a visionary, Mohammed bin Salman is a visionary.
hmm,
The world may say X Y Z bad things about him, but I think this man is a visionary. और मैं क्यों ऐसा कह रहा हूं कि ये मोहम्मद बिन सलमान एक विजनरी है? ये इसलिए विजनरी है क्योंकि उसको पता है कि जो तेल है ना जिसके ऊपर पूरी दुनिया टिकी है सऊदी अरब की, ये निकलने वाला है एक दिन, ये खत्म हो जाएगा।
खत्म होने।
जिस तरीके से गाड़ियां बन रही हैं और ये बन रहा है वो बन रहा है, ये तेल खत्म हो जाएगा एक दिन।
हम्म,
और वो दिन ज्यादा दूर नहीं है, पच्चीस तीस पैंतीस चालीस साल में ये तेल के रिजर्व्स बिल्कुल ना के बराबर रह जाएंगे।
सही।
हर रोज पूरी दुनिया में लाखों गाड़ियां सड़क पे आ रही हैं और जितनी आ रही हैं उतनी कंडम नहीं हो रही, जाहिर सी बात है।
हम्म।
People are buying, people are buying, just buying buying.
hmm.
China में, इंडिया में, अमेरिका में, यूरोप में, कहीं पर भी दुनिया में people are buying vehicles every day.
सिवाय Pakistan.
और जो भी गाड़ी चल रही है अब वो इलेक्ट्रिकल व्हीकल्स इतनी तेजी से तो नहीं बढ़ रहे ना, उसमें टाइम लगेगा।
टाइम।
और जिस दिन टाइम ऐसा आ गया कि इलेक्ट्रिकल व्हीकल्स बहुत आगे निकल गई, राइट, और जिससे इलेक्ट्रिकल व्हीकल्स रिप्लेस करने लगी, अभी वो दिन बहुत दूर है, लेकिन एक ना एक दिन होगा।
हम्म।
उस दिन सऊदी अरब जैसे जो मुल्क हैं वो क्या करेंगे, जिनका पूरा का पूरा बिजनेस ही इस पर डिपेंड करता है कि यार they are producing oil.
तेल पर है।
All तो सऊदी अरब का कोई आपको कोई चीज़ आपने देखी नहीं होगी, निन्यानवे परसेंट तो ऑयल है उनका। तो Mohammed bin Salman is a visionary और उसने ये डिसाइड करा है कि यार देखो हमें क्या करना है ना, सऊदी अरब को टूरिज्म की ओर ले जाना है, हमें सऊदी अरब को एक इकोनॉमिक हब बनाना है गल्फ का, जैसे दुबई है, हमें सऊदी अरब को एक एंटरटेनमेंट हब बनाना है, हमें सऊदी अरब को एक स्पोर्टिंग हब बनाना है। तो इन सब के अच्छा पैसे की कमी है नहीं इनके पास, इन्वेस्टमेंट की कमी है नहीं, तो वो जैसे कि फार्मूला वन रेसिंग हो गई है, बास्केटबॉल की लीग हो गई है, ये फलाना ढिमका सौ चीज़ें वो लाने की कोशिश कर रहा है कि ये चीज़ पिकअप करे।
हम्म।
टाइम लगेगा, ये इमीडिएटली पिकअप नहीं होंगी। आपने ऐसा नहीं कि मोहम्मद बिन सलमान ने आज बोला तो कल से हो गया, नहीं, अभी उसने अप्रोच करा है आईपीएल को, because IPL is the world's biggest cricket league.
टाइम लग
IPL से बड़ा कुछ नहीं है दुनिया में इस वक्त, ठीक है ना। हाँ, नजम सेठी साहब ये ज़रूर कहेंगे कि आईपीएल बहुत छोटा है और पाकिस्तान प्रीमियर लीग दुनिया में सबसे बड़ा है और सब लोग एक दूसरे को धक्का दे रहे हैं कि हम पाकिस्तान में जाएंगे और नहीं बैटिंग मुझे दो, नहीं नहीं मेरी बैटिंग होनी चाहिए, अरे मेरी बैटिंग तो दी नहीं।
सबसे बड़ा है।
ये अब ठीक है, नजम सेठी साहब की हम इज्जत करते हैं, सीनियर सहाफ़ी हैं, चीफ मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तानी पंजाब रह चुके हैं, sir all respect to you, but ठीक है, आपके खुद के मुसलमान भाइयों ने आपको नहीं बुलाया कि आप सेटअप कर दीजिए लीग, ठीक है, बाकी जैसा आप बोलें सर हम मानने को तैयार हैं, है ना।
हम्म। सोचने वाली बात।
तो एनीवे काफ़ी लीग्स ने इंटरेस्ट दिखाया है सऊदी अरब जाने में, पैसा है जहाँ पे, वहाँ पे लोग जाएंगे, बिजनेसमैन है, वहाँ पर भी आईपीएल का एक लीग शुरू होगा, ठीक है। तो इसमें क्या होगा कि ये लीग जब वहाँ पे शुरू होगी तो वहाँ पे भी, क्योंकि वहाँ पे एक्सपर्ट्स बहुत हैं, देखने वाले बहुत हैं, और इससे क्या फ़र्क पड़ता है देखने वाले कहीं हो यार, खेल तो टेलीविजन पे हो रहा है आजकल, खेल तो डिजिटल पे हो रहा है। अब जियो ने लॉन्च नहीं कर दिया, वो सब लोग लगे हुए अपना मोबाइल पे देखने के लिए, I think जियो ने किसी ने करा है ऐसा, तो लोग देखते हैं उसको।
जी।
और आईपीएल जो है ना, this is travelling to Saudi Arabia, लेकिन बीसीसीआई ने हल्का सा एक रोड़ा डाल दिया बीच में कि बेटा प्लेयर्स नहीं जाएंगे।
है ना, प्लेयर्स नहीं जाएंगे because what is IPL? IPL is the players, IPL is the players, the Indian players, that is the core of the IPL.
hmm,
तो ये मना, अब देखेंगे डील क्या बनती है इसमें, लेकिन ये बात तय है कि आईपीएल जाएगा सऊदी अरेबिया पक्का, और वहां पे रेत के ऊपर हरे हरे मैदान होंगे, राइट। और इनका कुछ नहीं पता अरबों का, ये एयर कंडीशन स्टेडियम बनाना है, बोले भाभी भी पूरा स्टेडियम एयर कंडीशन होती, हम उसके अंदर खेलती क्रिकेट, ठीक है।
हाँ, पसीना नहीं होना।
वहां से तुम खजूर मारती, यहां से ऊंट अपना मुंह खोल के खजूर खाती, क्लीन बोल्ड।
Major सर की तो Major साहब ना काफ़ी ज़्यादा संजीदगी से वीडियो बनाते हैं और वाकई पाकिस्तान को बहुत ज़्यादा समझाने की भी कोशिश करते हैं, इसमें कोई शक नहीं, चाहे वो तंजिया अंदाज में करते हैं या रियलिटी करते हैं, लेकिन करते बातें हकीकत करते हैं, इसमें कोई शक नहीं है।
अच्छा, जो उन्होंने अल्हम्दो का लफ्ज़ बोला है ना, अल्हम्दो का लफ्ज़ जो हमारे वज़ीर दिफा ने या वज़ीर ख़जाना ने अल्हम्दुलिल्लाह कर्जा मांग के किया है ना, हमारे नाम पे मांग के, वो
अल्हम्दुलिल्लाह।
हाँ,
Major सर ही बता रहे हैं वीडियो के अंदर कि वो दुबई, सऊदीया और लंदन चला जाता है।
और जो गैरतमंद है ना, जो गैरतमंद है यकूब, वही इसका मतलब भी समझ सकता है, जो बगैरत है उसे कोई कभी भी इसका मतलब नहीं पता चलेगा।
मांगते बिल्कुल पैसा हमारे नाम पे मांगते हैं, ले वो जाते हैं, इसलिए वो अल्हम्दुलिल्लाह कहते हैं कि पाकिस्तानियों और पाकिस्तान के नाम पे मिला है, मिल गया अल्हम्दुलिल्लाह, हमें मिल गया, हम जा रहे हैं।
भाई देख लिया, हमें मिल गया है, हम जा रहे हैं।
और जैसे कोई किला Major साहब ठीक है ना, जैसे कोई किला फतेह कर लिया है उन्होंने, इसहाक डार ने जो कर लिया।
लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह तो तब कहना चाहिए जब अगर कोई ऐसा काम कर ले जिस तरह Major साहब ने तीन चार लफ्ज बोल के बताया भी है।
हाँ,
यार पाकिस्तान ने अपने मतलब कि गंदम में खुद कफील हो गया अल्हम्दुलिल्लाह।
बिल्कुल
पाकिस्तान ने डैम बना लिया अल्हम्दुलिल्लाह, यानी कि कोई अच्छा काम करके।
अल्हम्दुलिल्लाह, बिल्कुल
मुल्क के जो फायदे के लिए हो ना तब अल्हम्दुलिल्लाह कहें, अपने फायदे के
जिन जिसने
अब हर साल, हर साल लाखों बंदे मर जाते हैं सैलाब में, तो डैम बनाए, डैम बना के अल्हम्दुलिल्लाह हमने
लिए हो अल्हम्दुलिल्लाह कहें। हाँ,
जिंदगी
डैम बना
तो ये तो भाई
बचा ली।
लिया, बचा रहे अल्हम्दुलिल्लाह, अच्छी काम किया।
अच्छा मेन बात समझने की ये है कि ये फायदा नहीं कि नुकसान है।
तो दोस्तों ये थी हमारी आज की वीडियो। Major साहब ने क्या बजाई है पाकिस्तान की, वैसे तो हर रोज़ ही बजाते हैं। और जो वो आईएमएफ से, अ, यूएई ने कहा है कि हम उनको एक बिलियन डॉलर्स लोन देंगे, तो उस पर वो लोग खुशी मना रहे हैं। भीख मिलने पे ही हर वक्त ही ये लोग जश्न मनाते हैं, जैसे कोई बड़ा अचीवमेंट कर लिया, जैसे Major साहब कह रहे थे। तो ये तो उनकी आदत है, मेहनत करके तो उनको कुछ करना नहीं है। इसी तरीके से कितने सालों से या जब से पाकिस्तान बना है तब से यही चल रहा है, और आगे भी कोई उम्मीद नहीं है कि ये खुद मेहनत करके अपने आप कुछ करेंगे, दूसरे देशों से ही भीख मांग कर अपना काम चलाएंगे। और जो <laughs> तालिबान पे बात कर रहे थे तो खुद अपनी हालत तो देखते नहीं और दूसरों पे, अ, नज़र रखते हैं और उनके ऊपर बातें करते हैं। और जहाँ तक आईपीएल की बात रही, अगर वो लोग, अ, गल्फ में शुरू करने की सोच रहे हैं तो ये होगा जैसे Major साहब ने कहा, लेकिन इंडियन प्लेयर्स नहीं जाएंगे तो ये देखने इंटरेस्टिंग होगा कि वहाँ पे कौन खेलने जाएगा और क्या आईपीएल जैसा वो एक बड़ा लीग बन सकता है कि नहीं। तो आपके क्या विचार है वो हमें comment सेक्शन में लिख के जरूर बताएं। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करना मत भूलिए और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना भी मत भूलिए।